रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
लखनऊ में धूमधाम से मनाया गया पीएससी स्थापना दिवस। पीएससी स्थापना दिवस पर सीएम ने दी बधाई। संभल में इंडोर शूटिंग रेंज का हुआ शिलान्यास। शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार ने किया शिलान्यास। अयोध्या में राम मंदिर भवन निर्माण समिति की होगी बैठक। दो दिवसीय बैठक आज से शुरू। संभल जिले में निकाली गई प्लास्टिक शव यात्रा। पंद्रह किलो पॉलीथीन एकत्रित कर निकाली गई यात्रा। हमीरपुर में बुलडोजर का बढ़ा ट्रेंड, पिता ने शादी में गिफ्ट किया बुलडोजर। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। राजधानी लखनऊ में आज पीएससी स्थापना दिवस बड़ी धूमधाम से मनाया गया, जिसमें खुद सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ खुद शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि पीएससी बल देश का सर्वश्रेष्ठ बल है। पीएससी बल अपने पराक्रम के लिए जाना जाता है। इसके साथ ही सीएम योगी ने अपने संबोधन में ये भी कहा कि पीएससी के इक्कीस हजार जवानों को प्रमोशन मिलेगा। इक्कीस हजार सिपाही मुख्य आरक्षी पद पर प्रमोट किया गया है। साथ ही पीएससी को देश का सर्वोत्तम बल बताते हुए पीएससी बल के शौर्य सराहना भी की।
समारोह में उपस्थित गृह विभाग के सभी अधिकारीगण, uttar pradesh police और पीएसी से जुड़े हुए सभी हमारे अधिकारीगण, उपस्थित भाइयों बहनों, देश के सर्वोत्तम बलों में से एक उत्तर प्रदेश पीएसी को स्थापना दिवस पर मैं हृदय से बधाई देता हूं। उत्तर प्रदेश पीएसी बल ने चौहत्तर वर्ष की अपनी शानदार यात्रा न केवल देश की सबसे बड़ी आबादी के राज्य में बेहतर कानून व्यवस्था की स्थिति को बनाए रखने के लिए, बल्कि परंपरागत पर्व और त्योहारों, जुलूसों, धार्मिक आयोजनों तथा विभिन्न उन अवसरों पर आम जनमानस की आस्था के साथ जो आयोजन जुड़े हुए हैं, राष्ट्रीय पर्वों के साथ ही सामान्य निर्वाचन, स्थानीय निकाय निर्वाचन और प्रदेश भ्रमण के दौरान अति विशिष्ट महानुभावों के सकुशल और सुरक्षित यात्रा की दृष्टि से किया गया योगदान अत्यंत सराहनीय रहा है।
लखनऊ में मेधज ग्रुप के संस्थापक डॉक्टर समीर त्रिपाठी ने इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में श्रीमद् भगवद गीता का विमोचन किया। इस कार्यक्रम में अंतःश्री विभूषित जगत गुरु शंकराचार्य ज्योतिषी पीठाधीश्वर बद्रिकाश्रम स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती महाराज पहुंचे और कार्यक्रम की शुरुआत की। बता दें कि श्रीमद् भगवद गीता को डॉक्टर समीर त्रिपाठी ने अपनी आवाज दी है। कार्यक्रम में महाराज ने कहा कि डॉक्टर समीर त्रिपाठी समाज के लिए प्रेरणा स्रोत है, जो समाज में धर्म के प्रति अपनी जिम्मेदारी कुशल और सराहनीय तरीके से निभा रहे हैं। डॉक्टर त्रिपाठी ने बताया कि गीता में लिखा है, क्रोध से भ्रम पैदा होता है, भ्रम से बुद्धि परेशान होती है। कार्यक्रम के अंत में डॉक्टर समीर त्रिपाठी ने सभी को बधाई और धन्यवाद देते हुए कहा कि यह संपूर्ण विश्व के लिए एक अत्यंत और हर्ष व गौर गर्व का विषय है और भविष्य में इस तरह के कार्यक्रम समाज में होते रहने चाहिए।
अलीगढ़ थाना कोरसी क्षेत्र के अंतर्गत धौरा माफी में चोरों ने एक रिलायंस जियो टावर की केबल काट काट कर वह पास में खड़ा ई रिक्शा की बैटरी निकालकर चोर फरार हो गए। वहीं टावर टेक्नीशियन अधिकारी जाहिद ने जानकारी देते हुए बताया कि एक टावर रिलायंस जियो दो दिसंबर को रात तीन बजे चोरी ने चोरों ने टावर की पंद्रह मीटर केबल काटकर पास में खड़े ई रिक्शा की दोनों बैटरी चोरी कर वारदात को अंजाम दिया। इसकी सूचना एक सौ बारह नंबर पर पुलिस को दी गई। तहरीर मिलने के बाद पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है।
घटना ये हुई है कि ये टावर पे मैं टेक्नीशियन हूँ यहाँ पे पहले तो, और ये टावर मैं चलाता हूँ और इस साइड पर फाइव जी के लिए के तीन केबल पड़ी थी, जिनमें दो के एक केबल अलार्म केबल है, चार दो केबलें पड़ी हुई हैं पैंतीस चार की कॉपर की, प्योर कॉपर में। और जो लड़के यहाँ काम करने आए थे उनको पूरी जानकारी थी और बताया जा रहा है कि ट्री वालों ने उन्होंने पहचान लिया था कि ये लोग चोरी करके गए हैं।
संभल में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र असमोली में पीड़ित महिला ने नसबंदी को लेकर अस्पताल स्टाफ पर लापरवाही करने का आरोप लगाया है। पीड़ित ने गलत नसबंदी ऑपरेशन की शिकायत को लेकर थाने में तहरीर दी। जानकारी के मुताबिक नसबंदी कैंप में महिलाओं का ऑपरेशन किया गया। वहीं एक ऑपरेशन गलत होने पर पीड़ित ने स्वास्थ्य विभाग पर लापरवाही का आरोप लगाया। वहीं चिकित्सा अधीक्षक ने कुछ समस्या होने पर अधूरा ऑपरेशन छोड़कर आगे जिला अस्पताल ले जाने की सलाह दी। इसी पर नाराज परिजनों ने अस्पताल परिसर में हंगामा काटा।
कराने लेकर आए थे, इन्होंने देखभाल कुछ नहीं करी, चीड़ाफाड़ी कर दिया। चीड़ाफाड़ी करने के बाद इन्होंने इन्होंने बोल दिया कि ऑपरेशन नहीं हो पाने का इनका।
आपने किस तरीके से बात की इनसे? हाँ, इनसे भी किस तरीके से बात की? ये हमारे स्टाफ में है, हमारे साथ।
फिर क्या हुआ भैया?
अब इन्होंने हमसे बोल दिया, बोले ऑपरेशन नहीं हो पा रही है।
किस तरीके से बात कर रहे हो? जिस तरह सब लोग खड़े हैं, सब गवाह हैं यहाँ पे।
जी बताइए।
जिस तरीके से आपने इनसे
फिर क्या दिक्कत हुई इसमें?
क्या, क्या दिक्कत हुई? ऑपरेशन नहीं हो पाया, चीड़ाफाड़ी कर दी इन्होंने।
फिर आपने डॉक्टर साहब से बात की नहीं?
चौवन केस हुए हैं। उसकी एक तरफ का नला जो है वो ठीक सामान्य था, उसमें रिंग पड़ गया है। एक तरफ का थोड़ा मोटा है तो वो खुले ऑपरेशन से होगा।
अच्छा।
इसलिए उसको चूँकि करने में उसके लिए रिस्क पैदा हो सकता था, कट सकता था, खराब हो सकता था।
अच्छा।
इसलिए उस दूसरे वाले नले को छोड़ दिया गया। वो बाद में ऑपरेशन करके दो टांकों वाले से हो जाएगा।
तो ये जो पीड़ित परिवार है, ये आरोप लगा रहा है कि हमारी महिला के साथ जो है गलत तरीके से जो है नसबंदी की गई है, इसके बारे में?
गलत तरीके से नसबंदी का जो तरीका होता है वही सबके साथ वही तरीका अपनाया गया।
यूपी में अपराधियों के विरुद्ध चलाया जा रहा है बुलडोजर का ट्रेंड इतना लोकप्रिय हो गया है कि हमीरपुर में जिले में एक पिता ने अपनी बेटी की शादी में उसे बुलडोजर उपहार भेंट किया है। शादी में अपराधियों के विरुद्ध चलाया जा रहा है बुलडोजर का अब गिफ्ट अब क्षेत्र में चर्चा का विषय बन गया है। शादी समारोह स्थल पर नया चमचमाता गुब्बारों से सजा हुआ बुलडोजर लड़की के पिता ने अपने होने वाले दामाद को सौंप दिया।
कहना कि ये है कि गिफ्ट में हमें बुलडोज़र दिया गया है अभी, नेमली जे सी बी, अभी जे सी बी के नाम से सभी लोग जानते हैं।
हुँ।
इसका पर्पज़ ओनली एक ही है कि रोज़गार बनाओ और रोज़गार दो, इसी के पर्पज़ है, जिससे लोग रोज़गार मिले और एम्प्लॉयमेंट बढ़े।
हुँ। हुँ। क्या किसी प्रकार की माँग थी या पहले से आपको जानकारी थी?
Thank you. हाँ, इसकी कोई मांग नहीं थी, ना मुझे कोई जानकारी थी। ये हमारे ससुर ससुर जी ने दिया हुआ है गिफ्ट में और that's it.
हुँ, हुँ। तो।
संभल में पर्यावरण संरक्षण के लिए प्लास्टिक शव यात्रा निकाली गई। जानकारी के मुताबिक पंद्रह किलो पॉलीथीन को इकट्ठा कर प्लास्टिक शव यात्रा निकाली गई। बता दें, लोगों का कहना है कि हर महीने की सोलह तारीख को सोलह तारीख को प्लास्टिक शव यात्रा का क्रम जारी रहेगा, जिससे प्लास्टिक से होने वाले प्रदूषण से बचा जा सके।
दिसंबर सन दो हज़ार बाईस को हमारे खंड विकास अधिकारी की महोदय की अगुवाई में सब हमारे सफाई कर्मचारी बंधुओं द्वारा, हम सभी लोगों के द्वारा और ख़ास तौर से मैं अपने जनप्रतिनिधियों, ग्राम प्रधानों को और बी डी सी सदस्यों को, सदस्य बी डी सी सदस्य जो है उन्होंने बड़ा सहयोग किया है और प्रेरित किया है हम लोगों को गांव सभा स्तर पे।
बी डी सी मेंबर भी हैं।
और आज हम लोगों ने सभी तीन दिन से इस कार्यक्रम में आदरणीय जिलाधिकारी महोदय की अगुवाई में उनके निर्देशानुसार डी पी आर ओ साहब के द्वारा जो कार्यक्रम दिए गए उसके अनुसार हम सब लोग काम कर रहे हैं। और विकास खंड से आज ये जो है यहाँ से हम लोग इसे लेके जा रहे हैं और इसका जिला स्तर पे जाएंगे, जिला स्तर से ये गाजियाबाद।
ये पर्यावरण को सुरक्षित रखने का अभियान है, जिसमें गांव-गांव से प्लास्टिक इकट्ठा किया गया है। हर ग्राम पंचायत से पंद्रह किलो पॉलीथीन इकट्ठा की गई है और ब्लॉक पे इकट्ठा करके ये गाजियाबाद जाएगी। वहाँ से रिसाइल होके इसकी कुर्सी वगैरह जो भी मटेरियल बनेगा वो हमारे यहाँ पर आएगा। और हर सोलह तारीख को, हर माह की सोलह तारीख को अभियान चलेगा जब तक कि गांव साफ नहीं हो जाते।
ये पॉलीथीन गांव-गांव से एकत्रित की गई है।
जी।
अयोध्या में राम मंदिर भवन निर्माण समिति की दो दिवसीय बैठक आज से राम जन्मभूमि परिसर में शुरू हो गई। बता दें कि भवन निर्माण समिति के चेयरमैन नृपेंद्र मिश्रा की अध्यक्षता में बैठक होगी। बैठक में राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के सदस्य, कार्यदायी संस्था के इंजीनियर भी शामिल होंगे। सुबह दस बजे से राम जन्मभूमि परिसर में स्थलीय निरीक्षण के बाद बैठक शुरू होगी। राम जन्मभूमि परिसर के विश्वामित्र आश्रम में बैठक होगी। जानकारी के मुताबिक राम मंदिर निर्माण की प्रगति और चुनौती के बारे में बैठक में मंथन होगा। रामलला के मंदिर निर्माण का कार्य लगभग साठ प्रतिशत पूरा हो चुका है।
संभल में थाना असमोली क्षेत्र के गांव दुगावर में महिला के संदिग्ध परिस्थितियों में मौत होने से परिजनों में हड़कंप मच गया। जानकारी के मुताबिक महिला घर में अकेली थी। जब देर शाम पति नौकरी करके घर पहुंचा तो पत्नी को पंखे में लटकता देख सन्न रह गया। वहीं मायके पक्ष के लोगों ने ससुराल पक्ष के लोगों पर हत्या करने का आरोप लगाया। इस घटना के बाद से ससुराल पक्ष मौके से फरार है। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और आगे की कार्रवाई में जुट गई है। अलीगढ़ में पुलिस का एक नया कारनामा सामने आया है। बता दें, महानगर मॉल गोदाम पर अवैध व्यापार का धंधा करने वाले लोगों का धंधा जोरों पर चल रहा है, जिसके चलते पुलिस पर कुछ देह व्यापार करने वाली महिलाओं ने आरोप लगाते हुए बताया कि हम में से आठ से दस महिलाएं देह व्यापार का धंधा कर अपने परिवार का पालन पोषण करती हैं, जिसमें पुलिस बीच में रोड़ा बन रही है और महिलाओं का धौंस दिखाकर उन्हें अवैध वसूली करती है।
करती हूँ। दरोगा जी आते हैं डंडा लेके और लेपटते आते हैं और क्या कहते हैं वो हमें डंडे से मारपीट करते हैं, हम उनके हाथ नहीं आते भाग जाते हैं और वो पैसे मांगते हैं हमसे, लेकिन वो पहले ही डंडा दिखा देते हैं तो हम पैसे की क्या बात करेंगे। कम से कम मांगते हैं हमसे पाँच हजार रुपये महीने। जी हम यही धंधा करते हैं, अपने बच्चे पालते हैं जी, माल गोदाम पे करते हैं जी। पाँच हजार रुपये महीने मांगते हैं और हम कितने कर लेंगे, दो सौ तीन सौ रुपये मिलते हैं हमें।
दरोगा है, पता नहीं सौ नंबर वाला है क्या है, आता है डंडा लेके आता है, रिश्वत मांगता है। हम यहाँ रोडों पर अपना धंधा करते हैं, पेट पाल रहे हैं इसी पे माल गोदाम। अब ये नहीं पता, उसे बात ही भी नहीं करता है, डंडा लेके मारता हुआ आता है। उससे कुछ औरतों ने बात कर रखी है, अब वो, वो आ नहीं रही है जिन्होंने बात कर रखी है, और हमने अभी बात ही नहीं करी।
संभल में नगर पालिका बहजोई स्थित काली मंदिर मैदान में इंडोर शूटिंग रेंज बनाया जा रहा है, जिसका शिलान्यास राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार माध्यमिक शिक्षा उत्तर प्रदेश गुलाब देवी व जिलाधिकारी मनीष बंसल ने किया। बता दें कि जिलाधिकारी ने कहा कि राइफल क्लब के माध्यम से इंडोर शूटिंग रेंज बनाया जा रहा है, जिसका निर्माण ग्रामीण अभियंत्रण विभाग द्वारा किया जा रहा है। इंडोर हॉल में दस मीटर एयर पिस्टल रेंज का निर्माण किया जाएगा, जिससे युवाओं को अपनी प्रतिभा निखारने के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलेगा।
देखिए, आज यहाँ चंदौसी विधानसभा क्षेत्र में बहजोई नगर पालिका में माननीय मंत्री जी द्वारा यहाँ पे इंडोर शूटिंग रेंज का शिलान्यास किया गया है। इसे राइफल क्लब के माध्यम से स्थापित किया जा रहा है। इसकी लागत सिविल वर्क की लगभग तीस लाख रुपए और उसके अलावा जो इक्विपमेंट्स आएंगे जिसमें शूटिंग रेंज का सारा सामान और कुछ गन्स भी खरीदी जाएंगी जो एयर पिस्टल्स हैं और एयर राइफल्स हैं, वो पूरा ये राइफल क्लब के माध्यम से करवाया गया है। यहाँ के जो बच्चे हैं उनमें काफ़ी प्रतिभा है। अगर उनको अपने ही क्षेत्र में एक अच्छा शूटिंग स्थल मिलेगा तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले समय में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी वो बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
अलीगढ़ के विधानसभा इगलास के कस्बे में उप जिलाधिकारी इगलास भावना विमल के द्वारा आबकारी टीम उप जिलाधिकारी इगलास के साथ मिलकर कस्बे व देहात क्षेत्रों में शराब के ठेकों पर गहन जांच पड़ताल की गई। साथ ही ठेका संचालकों को कड़ी हिदायत भी दी जा रही है। इस दौरान उप जिलाधिकारी भावना विमल ने कहा कि दुकानदारों को हिदायत भी दी गई, जो भी मानक के अनुरूप कार्य नहीं करेगा ऐसे ठेका संचालकों के खिलाफ निस्तारीकरण की कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर शराब के ठेके संचालकों में हड़कंप मचा हुआ है।
विभिन्न जो व्यवस्थाएं हैं उन सबको चेक कर रहे हैं, जैसे स्टॉक रजिस्टर हुआ, सी सी टी वी हुआ, लाइसेंस हुआ एवं अन्य चीज़ों को लेके ओवर रेटिंग वगैरह, कोई जो है मिलावट तो नहीं है, इन्हीं सब चीज़ों को लेकर उनको आगाह भी किया जा रहा है। अगर कोई अनियमितता मिल रही है तो उन पर जुर्माने की कार्रवाई भी की जा रही है।
मैम, जैसे बाहर शराब पीने वालों के लिए किस तरह की हिदायत वगैरह दी गई है?
उसमें यही है कि सारी अपनी कानून व्यवस्था को देखते हुए कोई भी सार्वजनिक जगह पर जो है शराब ना पिलाए। अगर ऐसा कोई करता हुआ पाया जाता है या कोई पीता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाफ।
अलीगढ़ में लेखपालों पर रिश्वतखोरी जैसे तरह तरह के आरोप लगाते नजर आ रहे हैं। कोई पैसे लेते हुए वीडियो में कैद हो जाता है तो कोई पैसे लेकर फरार हो जाता है। जहां अधिकारियों के द्वारा जनता में साफ स्वच्छ छवि बनाने का संदेश दिया जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर अधीनस्थ पटल पर सही साबित होते नहीं दिखाई दे रहे हैं। यही कारण है कि हर रोज अधीनस्थों के खिलाफ आम जनता का गुस्सा साफ तौर पर देखा जाता है। ऐसा ही कुछ मामला अलीगढ़ में देखने को मिला, जहाँ लेखपाल के एक आदेश के बाद कब्रिस्तान को प्लॉट में तब्दील कर दिया गया है, जिसके बाद ग्रामीणों में आक्रोश पनपता उठा है।
हम इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि ये हमारे कब्रिस्तान है, यहाँ नपे हुए हैं। पहले लेखपाल ने यहाँ ये सारे नापे थे और इसमें हमारी कब्रें हैं।
हाँ। जी जी।
आज ये हम देख रहे हैं कि हमारी कब्रें जो है बर्बाद कर दी हैं, फावड़े से जो बराबर कर दी हैं।
किसने बर्बाद करी इसे?
और ये भूरे खां जो
भूरे खां, अजीज खां,
अजीज खां, इन्होंने जो है हमारी कब्रों को फावड़े से और लेखपाल ने इनको जो है न मालूम कैसे किस तरह से जो है रात में, हमें कोई सूचना भी नहीं है और उन्होंने ये।
रात में नापा, हमें कोई सूचना नहीं दी। ये लेख पालने का नाम कब्रें मतलब नापी है और वो रात में हमें कोई मालूम नहीं, हमें तो ऐसा में कब्र सब नष्ट करा दी, सब कब्र पाम रहे थे।
अच्छा, कब्रें यहाँ से खत्म करा दी हैं।
खत्म खत्म करा दी कब्र।
तो इसकी सूचना आपको दी गई नहीं थी कि क्या लेखपाल के द्वारा?
नहीं जी, हमें कोई सूचना नहीं मिली।
तो अब क्या चाहते हैं आप?
हम इसमें ये चाहते हैं, क्या नाम है, ये हमारी कब्रों का इसका निर्णय हो और जिन्होंने ये करे उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो।
प्रातः नौ बजे पुलिस को यह सूचना प्राप्त हुई थी कि सैदाबाद भिसकी हंडिया हाईवे में एक बस जा रही थी, उसका एक्सीडेंट हो गया था। तत्काल पुलिस द्वारा घटना का मौका मुआयना किया गया है। अब तक की जानकारी के अनुसार दो व्यक्तियों की मृत्यु हो गई है। पुलिस और प्रशासन द्वारा तीव्र गति से उपचार हेतु लोगों को हॉस्पिटल भेजा जा रहा है और सभी संभव प्रयास मदद के किए जा रहे हैं। इस मौके पर सारे उच्च अधिकारीगण द्वारा भी घटना का निरीक्षण स्थल किया गया है और विधिक कार्रवाई की जा रही है।
मृतक दोनों छात्र।
अभी के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV.